हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करने वाले हैं जो आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जैसे कि बात करें, ये टॉपिक आपके बैंकिंग के लिए, एसएससी के लिए और रेलवे एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, सभी को क्या करना है, सभी लोग पेन और पेपर लेकर बैठ जाएंगे और साथ में बेल आइकन को पेन और पेपर लेकर बैठ जाएंगे। हर क्वेश्चन आने के बाद वीडियो को आपको पॉज करना है, क्वेश्चन को खुद सॉल्व करना है, उसके बाद ही मेरा एक्सप्लेनेशन देखना है, जिससे कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा फायदा हो सके। ठीक है, और जितने भी लोग आज पहली बार आए हुए हैं क्लासेस में, तो वो क्या करेंगे, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना है, और जिससे कि आपको अपकमिंग जितने भी सारे क्लासेस है उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और जो भी आपकी क्वेरी होती है, जो भी आपके क्वेश्चंस होते हैं, तो आप कमेंट बॉक्स में अपने क्वेश्चंस क्वेरीज को पुट कर दीजिएगा, उसके बाद में जो भी बेस्ट सॉल्यूशन होगा उसका मैं आपको बता दूंगा। ठीक है, चलिए चलिए भी आज की क्लास शुरू करते हैं।
चलिए, तो ये है आपके सामने आज की डीआई। बोला क्या है डीआई में कि study the table given below carefully. ठीक है, देखना भी ध्यान से समझना क्या बोला है। हम्म तो बोला है study the table given below. तो ये आपकी टेबुलर डीआई है। सबसे पहले हम देखेंगे type of crop. Type of crop में क्रॉप वन, क्रॉप टू और क्रॉप थ्री और क्रॉप फोर गिवन है। ठीक है, उसके बाद क्वालिटी की बात करेंगे तो क्वालिटी में क्या क्या गिवन है। तो अगर क्रॉप वन में बात करें, एक हाई क्वालिटी है, उसमें एक मीडियम क्वालिटी है और उसमें एक लो क्वालिटी है। ऐसी ही क्या सभी में तीन तीन क्वालिटी है, हाई, मीडियम और लो। ठीक है, उसके बाद ये आपको बॉक्स गिवन है। ठीक है, कौन कौन सी हाई क्वालिटी की कौन कौन सी क्रॉप है, मीडियम क्वालिटी की कौन कौन सी क्रॉप है और लो क्वालिटी की कौन कौन सी क्रॉप है। ठीक है, चलिए तो एक मिनट का टाइम है आपके पास, जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा, फटाफट जल्दी से बताइए। मैं चैट बॉक्स में देख रहा हूँ कौन कौन आंसर कर रहा है।
चलिए, तो किसी का आंसर नहीं आया इस क्वेश्चन का, हम क्वेश्चन को पहले रीड कर लेते हैं, उसके बाद क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। देखना भाई, ध्यान से समझना। How many region produce medium quality crop one, ठीक है, और मीडियम क्वालिटी क्रॉप टू। तो इसमें से कॉमन लेना है, जब भी और आएगा तो और में क्या कहना है आपको, पूरा लेना है। क्या लेना है, पूरा। और जब भी एंड की बात होगी तो एंड में क्या चेक करना है आपको, कॉमन चेक करना है। क्या चेक करना है, कॉमन, ध्यान रखना, ठीक है। और की कंडीशन में क्या होगा और एंड की कंडीशन में क्या होगा। जैसे बोला कि अब एक एग्जाम्पल लेते हैं कि जैसे कोई क्लास है, क्लास में बोला कि मोबाइल और लैपटॉप वाले कौन कौन से हैं, मोबाइल और लैपटॉप वाले कौन कौन से हैं, ठीक है। तो और का मतलब क्या है कि जो मोबाइल, कितनी कंडीशन बनेगी, एक तो मोबाइल और लैपटॉप अगर दोनों लाया तो भी वो स्टैंडअप हो जाएंगे, अगर किसी ने मोबाइल लाया लैपटॉप नहीं लाया तो भी ये कंडीशन बनेगी, और किसी ने मोबाइल नहीं लाया लैपटॉप लेके आया तो भी यही कंडीशन बनेगी, ठीक है। ये तीन कंडीशन बनती है। तो और का मतलब होता है कि इन तीनों में से कोई भी एक कंडीशन बनेगी तो वो अलाउ होगी, बट इसकी जगह एंड आता है, इसकी जगह क्या आता है, एंड आता है, तो दोनों में कॉमन होना चाहिए, ये होता है, ठीक। चलिए, तो क्रॉप वन और क्रॉप टू, तो क्रॉप वन देख लेते हैं। क्रॉप वन में कौन सा, मीडियम क्वालिटी। क्रॉप वन में क्या हो गया, मीडियम क्वालिटी। तो क्रॉप वन और क्रॉप टू का मीडियम क्वालिटी, कौन सा क्वालिटी है, मीडियम क्वालिटी, ठीक है। तो क्रॉप वन का मीडियम क्वालिटी ये हो गया, इसमें क्या दिया है आपको, आर सिक्स है ना, यहाँ मैं लिख लेता हूँ, सिक्स है, सेवन है और कितना है, एट है। और क्रॉप टू का मीडियम क्या है, तो क्रॉप टू का मीडियम कितना है, तो वो है नाइन, ठीक है। और कितना गिवन है, तो वो है थर्टीन, कितना गिवन है, थर्टीन, ठीक है। ये तो हो गया मीडियम क्वालिटी क्रॉप वन और क्रॉप टू का। And also produce low quality of crop three and crop four. सबसे पहले क्रॉप थ्री और क्रॉप फोर का लो क्वालिटी, तो क्रॉप थ्री का ये लो क्वालिटी हो गया और ये लो क्वालिटी हो गया, ये कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा वन और कितना आ गया फोर, हाँ इसमें कितना आ गया, तो इसमें आ गया फाइव और इसमें हो गया नाइन। तो ये और वार वाली कंडीशन तो हो गई, उसमें सब कुछ आ जाता है। एंड, एंड में जब भी कंडीशन आएगा है ना, तो एंड है बीच में, ये है एंड, एंड किस में देखना है, क्रॉप वन और क्रॉप टू, तो क्रॉप वन और क्रॉप टू तो ये हो गया, ठीक है। उसके बाद ध्यान से समझना, and low quality of crop three and crop four, तो ये थ्री और फोर, ठीक है, थ्री और फोर में, थ्री और फोर में, ठीक है, क्रॉप थ्री और क्रॉप फोर में क्या हो जाएगा, कॉमन। एंड मतलब क्या हो जाएगा, कॉमन हो जाएगा, ठीक है। एंड मतलब क्या हो जाएगा, कॉमन। तो एंड और कॉमन कितने हैं भाई इसमें से, तो इसमें से देखा हमने नौ हमें मिला कॉमन, और, और कोई कॉमन मिल रहा है क्या, और कोई कॉमन नहीं मिल रहा है। तो कितने रीजन होंगे, तो एक ही रीजन होगा जो क्रॉप वन और क्रॉप टू एंड क्रॉप थ्री और क्रॉप फोर में क्या है, कॉमन है। तो कितने कॉमन है, एक ही कॉमन है, एक वन रीजन, क्या हो जाएगा, वन रीजन होगा।
ठीक है, तो एंड की बात होगी तो क्या देखना है आपको, कॉमन देखना है कि इन दोनों में कौन सी वैल्यू आ रही है। तो इन दोनों में सिर्फ एक ही वैल्यू नाइन रीजन है, रीजन नाइन का जो है कॉमन है, तो यही क्या होगा, इसका आंसर होगा। ठीक है, कितने हो जाएंगे, वन हो जाएगा। कितना हो जाएगा, वन। हाँ भाई, कौन कौन ने आंसर दे चुका है? जगदीश, जगदीश का आंसर आया है ऑप्शन नंबर बी। हाँ ठीक है, मिस्टर महेश का भी आ गया। पिंटू, गुड इवनिंग पिंटू। आज जल्दी sir daily class, daily class लेने का बिल्कुल सोचे थे, कोई टेक्निकल एरर हो गया था, इस वजह से हम क्लास नहीं ले पाए थे पिंटू। ठीक है, चलिए चलिए अब डेली क्लास होगी आपकी। चलिए भैया आगे चलते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन, जल्दी से, एक मिनट का टाइम है आपके पास, जल्दी से आंसर बताइए इसका कि इसका आंसर क्या होगा फटाक से। क्वेश्चन नंबर सेकंड, चलिए आंसर किसका है, जगदीश का आंसर आ गया है, देख लीजिए है ना क्वेश्चन को क्या बोला है, ध्यान समझना। How many region produce high quality crop three, high quality crop three, तो हाई क्वालिटी क्रॉप थ्री ये हो गया ये वाला रीजन, ठीक है। उसके बाद and medium quality crop one, medium quality crop one, ये इन दोनों में एंड की बात कर रहा है, किसकी बात कर रहा है, एंड की। तो एंड में देखेंगे कॉमन, क्या देखते हैं हम लोग, कॉमन देखते हैं, जब भी एंड आता है तो क्या देखते हैं, कॉमन, ठीक है। तो इन दोनों में कॉमन क्या है, तो R two six seven three thirteen है और सिक्स सेवन एट है, तो सिक्स सेवन और सिक्स सेवन एंड की बात करेंगे तो इनमें क्या हो जाएगा, सिक्स और सेवन कॉमन है, तो ये एंड में आ गया है, ठीक है। आगे क्या बोल रहा है, but but not low quality of crop two, तो not low quality crop two मतलब लो क्वालिटी क्रॉप टू में कौन आ रहा है, तो लो क्वालिटी में क्रॉप टू में आ रहा है, तो ये क्या आपको आर सिक्स नहीं लेना है, क्या लेना है, आर सिक्स नहीं लेना है। इन दोनों में जो कॉमन था वो ले लिया हमने, एंड बोला था, और बट not बोल रहा है तो आर सिक्स नहीं होना चाहिए, तो आर सिक्स हम नहीं लेंगे, तो कितने रीजन बचे हैं, तो एक ऐसा सेवन ही एक ऐसा रीजन होगा, ठीक है, जो दोनों कंडीशन को सेटिस्फाइड करेगा। तो यानी कि इसका भी राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका right answer option number B हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी।
तो जगदीश का सबसे पहले आंसर आया था, पिंटू का आंसर आया था, ठीक है, रचना का आंसर आ चुका है, महेश, मिस्टर महेश का आंसर आ चुका है, अजिया का भी आंसर आ चुका है, वेरी गुड। और सभी लोग सेशन को लाइक करके फटाफट शेयर भी कर देंगे, ठीक है। क्लियर हो गया ना? चले आगे अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे, ध्यान रखना एंड में कॉमन देखना है, ठीक है। क्लियर हो गया पिंटू को, वेरी गुड पिंटू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया, क्वेश्चन नंबर 18, जल्दी से सॉल्व करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा। किस किस का आंसर आ चुका है? तो आंसर आ चुका है संतोष का, पिंटू का, गोपाल का, जगदीश का, ठीक है। चलिए देख लेते हैं इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। किस किस का आंसर आ चुका, देखिए भाई क्या बोला क्वेश्चन में, how many low quality crop one producing either high quality crop four producing region और medium quality crop three producing region, यानी किसमें किसमें होना चाहिए? तो देखो ध्यान से, लो क्वालिटी क्रॉप वन का जो है या तो किसमें होना चाहिए, हाई क्वालिटी क्रॉप फोर में होना चाहिए, या और क्या बोल रहा है, और मीडियम क्वालिटी क्रॉप थ्री में होना चाहिए। किसमें होना चाहिए? मीडियम क्वालिटी क्रॉप थ्री में होना चाहिए। तो देख लेते हैं, हाई क्वालिटी क्रॉप फोर ये हो गया, हाई क्वालिटी क्रॉप फोर ये हो गया, हाई क्वालिटी क्रॉप फोर के तीन रीजन हो गए। कितने रीजन हो गए? तीन रीजन। कितने रीजन हो गए? तीन रीजन हो गए हैं, ठीक है। और हाई क्वालिटी क्रॉप फोर हो गया producing region, medium quality crop three, medium quality crop three ये हो जाएगा मीडियम क्वालिटी क्रॉप थ्री।
ठीक है, है ना। तो और वो किसमें होना चाहिए, तो वो कितने रीजन है जो लो क्वालिटी क्रॉप वन में है, इन दोनों के मिला के ये और है ना, तो ये तो पूरे कॉमन हो गया, ठीक है, और में तो पूरे पूरे आ जाते हैं, तो और में ये पूरे पूरे आ गए, पूरे में से लो क्वालिटी क्रॉप वन में कितने रीजन है, कहाँ गए लो क्वालिटी क्रॉप वन में कितने रीजन है, तो चेक कर लेते हैं भाई, आर नाइन है कि नहीं है, आर नाइन है, ये है चुका है आर नाइन, ठीक है। उसके बाद आर टेन है या नहीं है, आर टेन भी है, ठीक है। फिर आर इलेवन है क्या नहीं है, आर इलेवन भी है, दोनों में है, तो कितने रीजन हो गए, तीनों रीजन हो जाएंगे, कितने रीजन हो जाएंगे, तीनों। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। ध्यान रखना भाई, और में पूरे आ जाएंगे, एंड में कॉमन हो जाएगा, और, और के बाद इन छह रीजन में से ऊपर वाले रीजन में कितने कॉमन हो रहे हैं, ये बोल रहा था तीनों रीजन कॉमन हो रहे हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। तो रचना मिस्टर महेश अजिया का भी आंसर आ चुका था। Civil practical knowledge, sir pause इतना लंबा है, अरे एक मिनट का टाइम दिया था भाई, इतना बड़ा पॉज नहीं दिया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा फटाफट।
चलिए आंसर आ गया क्या? देखिए ध्यान से समझना क्वेश्चन को। आंसर आ चुका है, गोपाल और पिंटू का आ चुका है, वेरी गुड। ठीक है, देखो भाई ध्यान से, अच्छा क्वेश्चन है ये। Which of the following statement is true? तो ऑल मीडियम क्वालिटी क्रॉप टू, इसमें से बताना है कौन सा वाला ट्रू है। All medium quality crop two producing region, ठीक है, crop two, all medium, all medium होगा क्रॉप टू में, all medium crop two producing region also high quality crop three, producing और ऑल्सो हाई क्वालिटी क्रॉप थ्री, है ना, हाई क्वालिटी क्रॉप थ्री में भी होना चाहिए, ठीक है। तो high quality crop three, high quality crop three हो गया, ठीक है, हाई क्वालिटी क्रॉप थ्री। तो देखो ये इसमें है क्या तीनों में, ऑल मीडियम ये हो गया, ऑल मीडियम इसमें पूरे कॉमन है क्या? ये जो R two, R six, R seven, R thirteen ये होना चाहिए। आर थर्टीन तो है, ठीक है, आर सिक्स, आर सिक्स भी है, बट आर सेवन है क्या? नहीं है। आर टू है क्या? नहीं है। तो ये स्टेटमेंट क्या होगा? ट्रू नहीं होगा, ऑल होना चाहिए था, है ना, ऑल कॉमन होना चाहिए था। तो फर्स्ट वाला हो जाएगा ट्रू नहीं होगा। सेकंड चेक कर लेते हैं, all quality crop one, all quality crop one ये हो गया, ठीक है, ये पूरे रीजन हो गए, ऑल क्वालिटी क्रॉप वन में ये पूरे रीजन हो गए, ठीक है। All quality crop one producing region और also medium and low quality crop four, crop one medium and low quality crop, low quality crop four, sorry. तो क्रॉप वन में कौन सी क्वालिटी देखना है? All quality of crop one producing और also medium quality and low quality crop four. Medium और किस में चेक करना है आपको? मीडियम और किसमें चेक करना है? लो में चेक करना है, ठीक है। तो क्रॉप टू का मीडियम चेक करना है, तो ये हो गया क्रॉप टू, क्रॉप टू का ये हो गया भाई मीडियम, ठीक है। और, और क्या बोला, हाई भी चेक करना है क्या? एक सेकंड रुको। High quality, all high quality crop one, ठीक है, and also medium quality and low quality of crop four region, तो लो क्वालिटी हो गया क्रॉप फोर रीजन का, ठीक है। तो ये हो गया आर फाइव, आर नाइन हो गया, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका क्या, आर नाइन और आर थर्टीन हो गया।
तो ये देख लो, ध्यान से समझ लो, ठीक है। थर्ड सेकंड वाला क्या बोल रहा है कि क्रॉप वन की कितनी लेना है, क्रॉप वन की हाई क्वालिटी लेना है। क्रॉप वन की क्या लेना है आपको, हाई क्वालिटी लेना है। और क्या बोल रहा है, मीडियम एंड लो क्वालिटी किसकी लेना है, क्रॉप फोर की। तो मीडियम और लो क्वालिटी ये दोनों रीजन इसमें लेना है और इसमें क्या लेना है, एक रीजन, ठीक है। और दोनों में बताना है कौन कौन कॉमन है, तो ठीक है। आर वन कॉमन है, ठीक है, उसके बाद आर टू भी कॉमन है, ठीक है, उसके बाद आर फोर भी कॉमन है, ठीक है, उसके बाद आर फाइव भी कॉमन है, ठीक है, बट इसमें आर नाइन नहीं है और इसमें क्या नहीं है, इसमें आर थ्री नहीं है, तो ये पूरा पूरा कॉमन नहीं है, तो ये भी क्या होगा, हमारा आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब थर्ड वाला चेक कर लेते हैं, they are exactly five, they are exactly five, हाँ तो देखो they are exactly five crop, five, five crop three producing region which are also producing four but not crop two, ठीक है। अब इसमें बताया नहीं कि हाई है कि मीडियम है कि लो है, तो आपको क्रॉप थ्री का पूरा लेना पड़ेगा, ठीक है। ये हो गया क्रॉप थ्री का पूरा लेना पड़ेगा, सेकंड वाला तो हम हटा देते हैं, क्रॉप थ्री का पूरा लेना पड़ेगा। क्रॉप थ्री में क्या क्या है, तो क्रॉप थ्री में हाई मीडियम एंड लो, ये हो जाएगा high medium and low crop three में, ठीक है, ये हो गया क्रॉप थ्री का। उसके बाद किससे कंपेयर करना है, क्रॉप फोर से, ये हो गया क्रॉप फोर का, ये नीचे दिया है, क्रॉप फोर से कंपेयर करना है इसको, बट किस में नहीं होना चाहिए, क्रॉप टू में नहीं होना चाहिए, बट किस में नहीं होना चाहिए, क्रॉप टू का नहीं होना चाहिए, तो क्रॉप टू का ये हो गया। तो क्रॉप टू वाले जितने कॉमन है क्रॉप टू में नहीं होना चाहिए, ठीक है, क्रॉप टू में नहीं होना चाहिए, तो क्रॉप टू वाले सबसे पहले हम क्या करेंगे, कैंसिल करेंगे, क्या करेंगे, कैंसिल करेंगे, ठीक है। आर फाइव दिख रहा है, तो आर फाइव जहाँ भी होगा उसको कैंसिल कर दो भाई, ये हो गया आर फाइव, ठीक है। आर एट दिख रहा है, आर एट चेक करो, आर एट नहीं है। आर ट्वेल्व दिख रहा है, आर ट्वेल्व भी नहीं है। उसके बाद आर नाइन दिख रहा है, आर नाइन ये हो गया, ठीक है, आर नाइन ये भी हो चुका है, ठीक है। उसके बाद आर थर्टीन, तो आर थर्टीन ये हो गया, ठीक है, यहाँ भी आर थर्टीन नहीं है, आर नाइन भी हो चुका है, ठीक है, आर थर्टीन भी हो चुका है। फिर उसके क्या है, आर सिक्स है, आर सिक्स यहाँ गया, ठीक है, आर सिक्स यहाँ नहीं आया, ठीक है। अब देखना इन दोनों में कितने कॉमन है। अब ये जो बट नॉट बोला था उनको हमने हटा दिया, अब इन दोनों में चेक करना इन दोनों में कितने कॉमन है, पांच कॉमन होना चाहिए, इसके हिसाब से कितने होना चाहिए, पांच कॉमन होना चाहिए स्टार्टिंग में, कितने होना चाहिए, पांच कॉमन होना चाहिए। तो देखो देख लेते भाई कौन कौन से कॉमन है। देखो तो आर इलेवन है, आर इलेवन है, एक हो गया, ठीक है। उसके बाद क्या है, आर थ्री और आर थ्री दो हो गए, ठीक है। R one R R one तीन हो गए, ठीक है। आर टू आर टू कितने हो गए, चार हो गए, ठीक है। और, और, और चार हो गए, आर फोर और आर फोर कितने हो गए, पाँच, तो पाँच कॉमन है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा।
हाँ ठीक है, ठीक है भाई, ठीक है, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो आई होप सभी को चीजें क्लियर हो गई होगी, है ना। देखो भाई ये क्वेश्चन ही थोड़ा सा कैलकुलेटिव था तो थोड़ा सा इसको टाइम लेके बताना पड़ रहा है मुझे। बालाकी हमने जितने भी क्वेश्चन किए थे लास्ट टाइम हमने बहुत सारे क्वेश्चन किए तो कॉन्सेप्ट भी डिस्कस किया था। आगे आने वाले जितने भी क्वेश्चंस होंगे तो वो हम जल्दी ही करेंगे, है ना। जो क्वेश्चन टाइम टाइम टेकिंग है उसमें हम टाइम लेना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि ये क्वेश्चन नॉर्मल क्वेश्चन जैसा नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अब ये नेक्स्ट डीआई आ चुकी है, अब नेक्स्ट डीआई में समझ लो, number of item manufacturing M, ठीक है, एंड एम है मैन्युफैक्चर्ड को बता रहा है और एस किसको बता रहा है, सोल्ड को, और ये किसमें है, मिलियंस में, किसमें, मिलियंस में, by six different companies over the years. तो सिक्स डिफरेंट कंपनीज है, कौन कौन सी, ए है, बी है, सी है, डी है, ई है और एफ है। इसमें ये क्या है, मैन्युफैक्चर है और ये क्या है, सोल्ड। इतने मैन्युफैक्चर हुए हैं, इतने सोल्ड हुए हैं, और ये बताया मिलियंस में। कितने ईयर है, तो सिक्स ईयर है, one two three four five six, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन को रीड कीजिए और फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर आंसर कीजिए। एक मिनट का आपके पास टाइम है, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्वेश्चन को क्या करना है इस क्वेश्चन में। जल्दी से बताइए इसका आंसर, इंटू इंटू जल्दी से आंसर बताइए इसका, ठीक है।
चलिए आंसर आया क्या इस क्वेश्चन का? क्वेश्चन तो इजी था, इस क्वेश्चन का आंसर आ जाना चाहिए था। तो आंसर आ चुका है किसका? अर्जुन का आंसर है, सत्यजीत पिंटू का आंसर आ चुका है। ठीक है, चलिए देखिए क्या बोला क्वेश्चन में, what is the respective ratio of total number of item sold by company A. तो कंपनी ए है, इसके द्वारा आइटम सोल्ड किए गए, ये है आइटम सोल्ड किए हुए। ठीक है, आगे देखिए, आगे क्या बोल रहा है क्वेश्चन में, over all years together those sold by company D, और कंपनी डी द्वारा सोल्ड किया गया है, ये कंपनी डी द्वारा सोल्ड किए गए। इनका क्या बताना है आपको? इनका बताना है आपको रेशियो। क्या बताना है? इनका रेशियो बताना है। तो भैया ऐड कर लो भाई। तो सबसे पहले टेन प्लस की वैल्यू ऐड कीजिए। ठीक है, मिलियंस में five plus six eleven, eleven plus three कितना हो जाएगा fourteen, fourteen plus five nineteen, nineteen plus five कितना हो जाएगा twenty four, twenty four plus six कितना हो जाएगा थर्टी, तो ये हो गया थ्री हंड्रेड, है ना। उसके बाद थ्री प्लस टू कितना हो जाएगा फाइव, फाइव प्लस वन कितना हो जाएगा सिक्स, सिक्स प्लस टू कितना हो जाएगा eight, eight plus three plus two five, five plus one six, six plus two कितना होगा एट, एट प्लस एट कितना हो जाएगा सिक्सटीन, सिक्सटीन प्लस टू कितना हो जाएगा एटीन। ठीक है, तो पॉइंट में वैल्यू ना है इसलिए मैंने ऐसा किया था। तो ये कितना हो जाएगा, ये थ्री हंड्रेड एटीन हो जाएगा। कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड एटीन। ठीक है, अब इसको ऐड कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा, हाँ, पहले टेन प्लस की value five plus five ten, ten plus four fourteen, fourteen plus four eighteen, eighteen plus five twenty three और ट्वेंटी थ्री प्लस सिक्स कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, यानी टू नाइन्टी मान लो इसको, क्योंकि पॉइंट में वैल्यू है भी है ना। Two plus seven nine, nine plus five fourteen, fourteen plus eight, fourteen plus eight twenty two और ट्वेंटी टू प्लस वन कितना हो जाएगा ट्वेंटी थ्री, हो जाएगा थ्री वन थ्री वन थ्री। तो रेशो कितना हो जाएगा, तो रेशो हो जाएगा आपका थ्री हंड्रेड एटीन और कितना हो जाएगा थ्री हंड्रेड एटीन और थ्री हंड्रेड थर्टीन। कौन सा ऑप्शन है भाई? तो ऑप्शन है आपका ऑप्शन नंबर बी होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। तो आई होप सभी का आंसर आ गया होगा। ठीक है, रचना का आंसर आ चुका था, पिंटू का आंसर आ चुका था और सत्यजीत का आंसर आ चुका था। ठीक है, वेरी गुड। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपके सामने में। चलिए एक मिनट का टाइम है, जल्दी से सॉल्व करके बताइए इसका आंसर क्या होगा।
चलिए आया क्या आंसर? अजय कुमार का आंसर डी आया है। चलिए चेक कर लेते हैं क्या बोला क्वेश्चन में। Total number of items not sold by company B, ठीक है। तो मैन्युफैक्चर, तो जो सोल्ड, ये तो क्या है मैन्युफैक्चर वाले हैं और ये क्या है सोल्ड वाले। जब हम मैन्युफैक्चर में से सोल्ड वाले माइनस कर देंगे तो वो कौन से आइटम आएंगे, तो वो आइटम आ जाएंगे कौन से, जो सोल्ड नहीं हुए हैं। कौन से आइटम आ जाएंगे, तो वो आइटम आ जाएंगे जो सोल्ड नहीं हुए। चलिए देख लेते हैं क्या करना है इस क्वेश्चन में, ठीक है। सबसे पहले इनको ऐड कर लेते हैं, इसमें से माइनस कर लेंगे। Seven plus seven fourteen, fourteen plus six twenty, twenty plus eight twenty eight, twenty eight plus eight thirty six, thirty six plus eight कितना हो जाएगा फोर्टी फोर, फोर्टी फोर हो गया तो फोर फोर्टी हो गया। फिर कितना होगा three plus nine twelve, twelve plus nine twenty one, twenty one plus three twenty four, twenty four plus two कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा। कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, तो कितना जाएगा, हो जाएगा फोर हंड्रेड सिक्सटी सिक्स आ जाएगा, ठीक है। चलिए अब इसमें से किसको माइनस करना, सोल्ड वाले को ऐड करके माइनस करना। तो सोल्ड वाले को ऐड कर लेते पूरा हम। Six plus six twelve, twelve plus कितना हो जाएगा four sixteen, sixteen plus five twenty one, twenty one plus five twenty six, twenty six plus six, twenty six plus six कितना हो जाएगा थर्टी टू, तो कितना हो जाएगा थ्री ट्वेंटी हो जाएगा। कितना हो जाएगा थ्री ट्वेंटी, ठीक है। सिक्स प्लस टू कितना हो जाएगा eight, eight plus six sixteen, sixteen plus three कितना हो जाएगा nineteen, nineteen plus nine, nineteen plus nine कितना हो जाएगा twenty eight, twenty eight plus one कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, हो जाएगा nine four three, three four nine हो जाएगा, ठीक है। तो हम इसमें से माइनस करेंगे, थ्री फोर नाइन को माइनस करेंगे, तो ये तो हो गया मैन्युफैक्चर, ये हो गया सोल्ड वाले, तो क्या हो जाएंगे आपके, वो आ जाएंगे कौन से वाले, अनसोल्ड वाले, ठीक है। माइनस कर लेते हैं भाई इसको, ठीक है। तो माइनस करेंगे, सिक्सटीन में से नाइन जाएगा, कितना आ जाएगा सेवन, ठीक है। उसके बाद फिर फाइव में से फोर जाएगा, कितना आ जाएगा वन, और कितना आ जाएगा वन। तो वन हंड्रेड सेवनटीन जो है one point one seven billion जो है, मिलियन जो है वो क्या है, अनसोल्ड है। तो B all the year together is approximately what percentage of the total number is unmanufactured. तो ये जो वन हंड्रेड सेवनटीन है, ये टोटल मैन्युफैक्चर्ड कितने हैं, तो टोटल मैन्युफैक्चर्ड है फोर हंड्रेड सिक्सटी सिक्स का कितना परसेंट है ये आपसे पूछ रहा है, कितना परसेंट है ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है। तो कितना परसेंट है देख लेते भाई, किससे कटेगी वैल्यू, ये नाइन हो जाएगा, छः दिन बारह चार सोलह।
चार सौ चवालीस, ठीक है, एक सौ दस, चार सौ चवालीस। अप्रॉक्स में ये ट्वेंटी फाइव परसेंट के समथिंग आएगा, है ना। अप्रॉक्स में कितना हो जाएगा, ट्वेंटी फाइव परसेंट के समथिंग आएगा, क्योंकि देखो हंड्रेड का चार गुना कितना होगा चार सौ, और सत्रह का चार गुना कितना हो जाएगा सिक्सटी एट, और अपॉन में दिया कितना है, अपॉन में दिया है फोर सिक्सटी सिक्स दिया है, कितना दिया है फोर सिक्सटी सिक्स, यानी कि ये जो वैल्यू है अप्रॉक्स में कितनी है वन बाई फोर है, कितनी है वन बाई फोर, तो वन बाई फोर इंटू कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव परसेंट, यानी कि इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा, तो इसका right answer option number A होगा। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, तो जिनका भी आंसर आया है ऑप्शन नंबर ए, उनका आंसर सही है, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसका राइट आंसर होगा। पिंटू तुम्हारा आंसर चेक करो फिर से एक बार, कैसे भाई, वो नहीं लेना है, परसेंटेज निकालना है, परसेंटेज के लिए मैन्युफैक्चर से कंपेयर करना पड़ेगा आपको। ठीक है, ट्वेंटी फाइव परसेंट इसका राइट आंसर होगा। ठीक है, क्लियर। चलते आगे हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, जल्दी से एक मिनट का टाइम है, जल्दी से सॉल्व करके आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या होगा फटाक से। कोई बात नहीं पिंटू, परसेंटेज नहीं निकाला था तो अब निकाल लीजिए। चलिए समझ लेते हैं, तब तक आप क्वेश्चन सॉल्व कीजिए, तब तक मैं क्वेश्चन को रीड करके समझा देता हूँ। क्या बोल रहा है, number of item sold by company E the year 2006 and 2007। तो सोल्ड वाला हो गया 2006 एंड 2007 ये हो गया, तो 2006 एंड 2007 ये वाला कॉलम हो गया। ठीक है, and 2006 and 2007 together is what percent of the number item manufactured by in this year, round nearest integer. Number of item company E in the year 2006 and 2007 together is what percentage number of item manufactured by this year.
अच्छा मैन्युफैक्चर्ड है तो मैन्युफैक्चर्ड का कितना परसेंट है ये पूछ रहा है, ठीक है। तो भाई ऐड कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा फाइव और नाइन, नाइन्टी हो गया, और ये कितना हो जाएगा थर्टीन, तो कितना हो जाएगा वन ज़ीरो थ्री। तो वन ज़ीरो थ्री इसका मैन्युफैक्चर्ड का कितना हो जाएगा सिक्स और सेवन थर्टीन, थर्टीन और ये थर्टीन हो गया, और कितना हो जाएगा ये फोर्टीन हो जाएगा, कितना हो जाएगा ये, ये हो जाएगा वन फोर, ठीक है। तो one zero three one zero fourteen का कितना परसेंट है ये आपसे पूछ रहा है, ठीक है, कितना परसेंट है ये आपसे पूछ रहा है। तो ठीक है, देख लो भाई ध्यान से। तो ये जो है इसको हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, मैं क्या करूँगा इसको मान लेता हूँ ये कितना परसेंट है अपने आप में हंड्रेड परसेंट, ठीक है, कितना परसेंट है हंड्रेड परसेंट, ठीक है। तो देखो ध्यान से, ये है हंड्रेड परसेंट, इसी से कंपेयर करना हमें, इसके जो दस परसेंट की वैल्यू होगी, दस परसेंट की वैल्यू कितनी होगी, तो टेन परसेंट की वैल्यू होगी फोर्टीन पॉइंट फोर, कितना होगा फोर्टीन पॉइंट फोर, ठीक है। तो देख लो भाई ये, ये फोर्टीन, फोर्टीन का कौन सा मल्टीपल है, तो, तो फोर्टीन का सेवन मल्टीपल कितना आएगा नाइन्टी एट, कितना आएगा नाइन्टी एट, ठीक है। और पॉइंट फोर का सेवन मल्टीपल कितना आएगा टू पॉइंट एट, कितना आ जाएगा टू पॉइंट एट, तो कितना हो जाएगा ये हंड्रेड, हंड्रेड कितना हो जाएगा ये वन जीरो वन हो जाएगा, कितना हो जाएगा वन जीरो वन, ठीक है। एकदम नियरेस्ट पहुंच गया, कितने परसेंट कितना पहुंच गया, एकदम नियरेस्ट पहुंच गया, सेवेंटी परसेंट से अबव होगा इसका आंसर। तो इसका आंसर क्या होगा सेवेंटी परसेंट से अबव, यानी कितना हो जाएगा सेवेंटी टू परसेंट, है ना। फिर से समझा देता हूँ, देखो ध्यान से। वन जीरो थ्री को कंपेयर करना है वन हंड्रेड फोर्टीन से, ये अपने आप में हंड्रेड परसेंट है। अगर इसके हम टेन परसेंट की बात करेंगे, इसका टेन परसेंट होगा फोर्टीन पॉइंट फोर, ठीक है, कितना हो जाएगा फोर्टीन पॉइंट फोर। सेवन से मल्टीप्लाई किया तो कितना आ गया अप्रॉक्स में वन जीरो वन आ गया, कितना आ गया वन जीरो वन, ठीक है। अगर हम इसके एक परसेंट की बात करें, कितने परसेंट की बात करें, एक परसेंट की, तो वन पॉइंट फोर फोर होगा, ठीक है। और दो परसेंट की बात करें तो कितना हो जाएगा, तो ये हो जाएगा टू पॉइंट एट एट। तो पूरा लगभग कितना आ गया है, तो ये आ गया है कितना वन जीरो थ्री के समथिंग, कितना आ गया वन जीरो थ्री के समथिंग। तो आंसर कितना हो जाएगा, तो आंसर हो जाएगा सेवेंटी प्लस टू परसेंट, यानी कितना हो जाएगा सेवेंटी टू परसेंट, हो जाएगा सेवेंटी टू परसेंट, ठीक है। क्लियर है, जल्दी बताओ, अप्रोक्सीमेशन समझ में आ गया सभी को। आंसर आ चुका था किसका, पिंटू का आ चुका था, very good Pintu. Archana sorry Rachna का आंसर आ चुका था और सोनाली का भी आंसर आ चुका था, है ना। आज आंसर नहीं आ रहा है बहुत लोगों के, मेरे को समझ में नहीं आ रहा क्या दिक्कत है, ज़्यादा हाई लेवल हो गया क्या, कम लोगों के आंसर आ रहे हैं आज, सभी को आंसर करना है भाई बैठ के, ठीक है। चलिए अब चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने में, जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करके बताइए कि इसका आंसर क्या होगा।
चलिए देख लेते हैं अगले क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। थोड़ा हाई है, है ना, कोई बात नहीं पिंटू, हर तरह के क्वेश्चन हमें सॉल्व करना चाहिए, इसलिए मैं थोड़ा टाइम लेकर बता रहा था, बट किसी को बड़ी दिक्कत हो रही थी। चलिए कोई बात नहीं, होता है। देख लेते हैं इस क्वेश्चन को, ध्यान से देखना, आराम से मैं बताऊंगा, ठीक है। थोड़ा सा टफ लेवल की है, टफ लेवल की नहीं मॉडरेट लेवल की है, बट वो है कि हम प्रैक्टिस में नहीं होते इसलिए हमें ऐसा लगता है। अब जैसे मैं सेशन लूँगा तो इस टाइप के क्वेश्चन आपके प्रैक्टिस में होंगे तो कोई दिक्कत आपको नहीं होगी। चलिए मैं ध्यान से समझ लेते हैं क्वेश्चन में क्या बोला है। Which of the item manufactured M, तो ये तो हमने पढ़ लिया था। Which of the company manufactured the highest number of item overall all the year, तो बोल रहा है कि हाईएस्ट नंबर आइटम किस में है, ठीक है, किसमें मैन्युफैक्चर्ड में, किसमें, सी में है, बी में है, एफ में है या बी में है। तो बी, बी तो दो बार रिपीट हो गया, हमें क्या क्या चेक करना है, बी को चेक करना है, सॉरी, ठीक है। उसके बाद किसको चेक करना है, सी को चेक करना है इसको, और, और किसको चेक करना है, एफ को चेक करना है, किसको चेक करना है, एफ को। चलिए चेक कर लेते हैं भाई किसमें सबसे ज़्यादा है। तो इसमें हम ऑब्जर्वेशन से कर सकते हैं क्या, इसमें एट वाले कितने हैं, वन टू थ्री है, ठीक है। इसमें एट वाले वन टू थ्री है, ठीक है। इसमें एट वाला कितना, एक दो तीन, ठीक है। सिक्स और सेवन वाला भी है, ठीक है। इसमें कितना एट वाला वन टू, अब देखो इसमें सारे सेवन वाले चल रहे हैं, वन टू थ्री फोर, ठीक है, सेवन वाला चल रहा है। एट वाले कितने, टू है। यहाँ एट वाले कितने हैं, ए वन टू थ्री है, ठीक है। और यहाँ भी एट वाले कितने हैं, तो यहाँ भी एट वाले वन टू थ्री है। तो ये तो होगा ही नहीं। एट की लाइन वाले क्या चल रहे हैं, इसमें कम चल रहे हैं। एट्टी की लाइन वाले क्या चल रहे हैं, कम चल रहा है, तो ये कम होगा, ठीक है। सी वाला तो कम हो गया, तो सी तो हमने कैंसिल कैंसिल। अब हमारे पास दो ही ऑप्शन बचे, या तो बी या तो एफ।
बी में चेक कर लेते हैं और एफ में चेक कर लेते हैं, अगर नहीं आएगा तो फिर नन ऑफ दीस आ जाएगा। चलिए चेक कर लेते हैं, सी कैंसिल हो गया है ना, कैलकुलेट ऑब्जर्वेशन से कैलकुलेट किया है ना, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कैसे कैसे क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है। अब चलिए सात और सात चौदह, चौदह और छः बीस, बीस और आठ कितना हो जाएगा अट्ठाईस, twenty eight, twenty eight plus eight कितना हो जाएगा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स और एट कितना हो जाएगा फोर्टी फोर और फोर्टी फोर, ठीक है, फोर्टी फोर यानी कितना होगा फोर फिफ्टी, ध्यान रखना। ट्वेल्व हो गया, ट्वेल्व प्लस नाइन कितना हो जाएगा twenty one, twenty one plus three twenty four, twenty four plus two कितना हो जाएगा ट्वेंटी सिक्स, कितना हो जाएगा तो फोर सिक्सटी सिक्स आ जाएगा, कितना हो जाएगा फोर सिक्सटी सिक्स। आगे चेक कर लेते हैं, ठीक है, यहाँ चेक कर लो, seven fourteen, fourteen plus eight कितना हो जाएगा twenty two, twenty two plus eight thirty, thirty plus eight twenty two, twenty two plus eight thirty, thirty plus eight कितना हो जाएगा thirty eight, thirty eight plus six कितना हो जाएगा तो हो जाएगा फोर्टी फोर, ठीक है। उसके बाद क्या हो गया भाई, तो एट प्लस एट कितना हो जाएगा sixteen, sixteen plus four twenty, twenty plus two twenty two, twenty nine और कितना हो जाएगा twenty nine plus five, twenty nine plus five कितना हो जाएगा थर्टी फोर हो जाएगा, कितना हो जाएगा थर्टी फोर, हो जाएगा फोर, ये हो जाएगा सेवन, ये हो जाएगा फोर सेवेंटी फोर और ये आ जाएगा फोर सिक्सटी सिक्स। तो हाईएस्ट कौन सा है, तो हाईएस्ट ये एफ का है और ये बी का है, तो हाईएस्ट क्या हो जाएगा, तो हाईएस्ट आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी होगा, क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। तो हाईएस्ट ऑल द मैन्युफैक्चर्ड कितना हो रहा है, तो highest all the manufacture option F हो रहा है, क्या हो रहा है एफ। तो जिनका भी आंसर एफ आया उनका आंसर सही है। अगर हम बात करें पिंटू का आ गया था, रचना का आ गया था, ठीक है, सोनाली का आ, चु, आ चुका था, अर्जुन का आ चुका था, डी एम आर बीस्ट का आंसर आ चुका था, ठीक है, सुशील का भी आंसर आ चुका था, वेरी गुड, ठीक है। चले आगे, चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने में, चलिए जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा फटाफट, एक मिनट का आपके पास टाइम है।
ट्वेंटी फोर का आंसर कितना आएगा? चलिए आप जब तक बताइए तब तक मैं क्वेश्चन रीड कर लेता हूँ क्या पूछा है, ठीक है। What is the number of item not sold by company C in the year 2003? 2003 ये हो गया, कौन सी कंपनी में चेक करना है? सी में। तो सी में क्या चेक करना पड़ेगा? 2003 में जितना मैन्युफैक्चर्ड है और जितना सोल्ड है उनका लेंगे डिफरेंस। क्या लेंगे उनका डिफरेंस? तो मैन्युफैक्चर कितना है 8 मिलियन और सोल्ड कितना है 6 मिलियन। इसको माइनस करेंगे तो कितना जाएगा? 2 मिलियन आ जाएगा। कितना जाएगा? 2 मिलियन आ जाएगा। इसका राइट आंसर 2 मिलियन आ जाएगा। तो 20 लाख, तो 20 लाख कौन सा ऑप्शन है? 20 लाख कौन सा हो गया? ऑप्शन नंबर बी हो गया। क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। हाँ, ऑप्शन नंबर बी इसका क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा 2 मिलियन। ठीक है, तो जिनका भी आंसर 2 मिलियन है, सबसे पहले पिंटू ने आंसर किया, वेरी गुड पिंटू। उसके बाद आंसर किया है डीएमआर ने, उसके बाद सुशील ने, फिर मिस्टर महेश ने, फिर रचना ने, वेरी गुड। फिर अर्जुन का भी आंसर आया है, वेरी गुड, सभी का आंसर। ठीक है, चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट डीआई चेक कर लेते हैं। नेक्स्ट डीआई आ चुकी है आपकी रडार वाली डीआई आ चुकी है। देखो ध्यान से समझना, इसका डेटा कैसे रीड करना है और इसके हिसाब से हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। The price of 3 different fruits, ये है किसको डिनोट कर रहा है? एप्पल को। ये ऑरेंज वाला किसको डिनोट कर रहा है? गुआवा को। और ये जो स्लेटी कलर है ये किसको डिनोट कर रहा है? तो ये कर रहा है ग्रेप्स को। किसको कर रहा है? ग्रेप्स को। तो देखना भाई ध्यान से, है ना। चलिए, है ना, तो क्या बता रहा था मैं? बता रहा था कि डेटा कैसे हमें रीड करना है, देखना ध्यान से समझना, ठीक है। क्या बोला है? सबसे पहले प्राइस डिफरेंट सिटीज दिया है, तो ये आपको 3 कलर दिया है, ये एप्पल है, ये गुआवा है और ये ग्रेप्स है, ठीक है। ये किसका है? ये तो ये पर्टिकुलर है गुआवा का। ये किसका है? तो ये है एप्पल का। और ये किसका है? तो ये है आपका, तो ये है ग्रेप्स का है, ठीक है। किसका है? ग्रेप्स का, ठीक है। ध्यान से देखना। तो जैसे ये पॉइंट बना, ये कितने पे है? 60 पे। ये पॉइंट बना है तो ये 80 और 90 के, 80 और 100 के बीच में, तो ये कितने पे है? 90 पे, ठीक है। जैसे ये पॉइंट बना है तो ये है 160 और 180 के बीच में, यानी कितने पे है? 170 पे है। ये आपको समझना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखना इन चीज़ों का।
और उसके बाद आपको सिटीज़ दिए, कितनी सिटीज़ है, तो जालंधर, दिल्ली, चंडीगढ़, होशियारपुर और रोपड़ है। तो पाँच सिटीज़ है। कितनी सिटीज़ है? पाँच सिटीज़ है, ठीक है। चलिए आपने क्वेश्चन रीड कर लिया है, डाटा रीड कर लिया है, अब आपको क्वेश्चन पे धावा बोलना है और बताना है कि इसका राइट आंसर क्या होगा। जल्दी से बताइए क्वेश्चन नंबर 25 का आंसर फटाफट बताइए क्या होगा इसका आंसर। एक मिनट का टाइम दे रहा हूँ बस। हाँ लाइन ग्राफ है, सॉरी सॉरी हाँ लाइन ग्राफ है, रडार वाली तो उसके बाद आएगी, लाइन ग्राफ डी आई है ये। हम्म, देखो भाई क्या बोला, in which city is the difference between the cost of one K G apple and cost of one K G guava guava second lowest. क्या होना चाहिए? सेकंड लोएस्ट होना चाहिए। तो वन के जी किसका ले, कॉस्ट लेना है? एप्पल और गुआवा का, एप्पल और गुआवा का लोवेस्ट होना चाहिए, सेकंड लोवेस्ट से ऊपर, ठीक है। तो एप्पल और गुआवा सबसे ज़्यादा लोवेस्ट, सबसे ज़्यादा लोवेस्ट एप्पल और गुआवा का लेना है, ऑरेंज और इसमें लेना है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा लोवेस्ट इसमें होगा और फिर सबसे ज़्यादा लोवेस्ट तो यहाँ हो जाएगा रोपड़ में, ठीक है। तो सेकंड लोवेस्ट लेना है, क्या लेना है? सेकंड लोवेस्ट। सेकंड लोवेस्ट यहाँ पे हो सकता है और यहाँ हो सकता है, ठीक है। तो हम सबसे पहले चेक करेंगे दिल्ली को, रोपड़ को, ठीक है। तो देखो यहाँ कितने का डिफरेंस है, यहाँ है दस, ये बीस, बीस और चालीस, चालीस और ये दस और ये दस, कितना हो जाएगा? सिक्सटी का डिफरेंस है। कितने का डिफरेंस है? सिक्सटी का, ठीक है। हम्म, यहाँ डिफरेंस कितने का, यहाँ डिफरेंस ट्वेंटी का है, तो ये तो सबसे लोएस्ट हो गया। यहाँ डिफरेंस चेक करो, ये हो गया ट्वेंटी, ये हो गया टेन और ये हो गया टेन, यहाँ कितने का है? फोर्टी का डिफरेंस है, ठीक है। यहाँ चेक करो तो जाएगा ट्वेंटी, फोर्टी और सिक्सटी, यहाँ कितने का डिफरेंस है? सिक्सटी का, ठीक है। तो ये हो ही नहीं सकता, सबसे लोवेस्ट हो गया किसमें? रोपड़ में। हमें बोला था सेकंड लोवेस्ट, तो सेकंड लोवेस्ट किसमें जाएगा? सेकंड लोवेस्ट तो जाएगा आपका दिल्ली में। किसमें जाएगा? दिल्ली में। दिल्ली में कितना है डिफरेंस? फोर्टी है। तो यहाँ डिफरेंस जितना होगा उतने में आपका लोवेस्ट होगा, ठीक है। डिफरेंस ही बोला था, तो इसका राइट आंसर दिल्ली होगा। Option number B is the right answer. क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर होगा। पिंटू, रचना, सुशील, अर्जुन, अजय का आंसर आ चुका है, ठीक है। चलिए सोनाली का भी आंसर हो चुका है, सोनाली मिश्रा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा, चलिए जल्दी से आंसर बताइए इसका क्या होगा।
चलिए क्या बोला क्वेश्चन में, cost of 1 K G guava in Jalandhar approximately what percentage of cost of 2 K G of grapes in Chandigarh. तो गुआवा जालंधर में लेना है, जालंधर ये रहा। गुआवा की बात करेंगे, गुआवा है ऑरेंज, तो इसका कॉस्ट कितना है, 60 है। कितना है कॉस्ट, 60। अब 2 के जी से कंपेयर करना है, किससे कंपेयर करना है, 2 के जी ऑफ ग्रेप्स, कहाँ पर, चंडीगढ़ में। चंडीगढ़ ये हो गया, ग्रेप्स का हो गया स्लेटी कलर, तो ये हो गया 2 के जी, ठीक है। तो 2 इंटू कितने के कितने बीच में है, 90 और 100 के, अ, 100 और 80 के बीच में, यानी कितना हो जाएगा 90, कितना हो जाएगा 90। तो कितना हो जाएगा भाई, 60 अपॉन वन एट्टी, यानी रेशियो कितना हो जाएगा, वन रेशियो हो जाएगा वन बाई थ्री, और वन बाई थ्री की जो परसेंटेज वैल्यू होती है वो कितनी होती है, 33.33। अगर हम अप्रॉक्सीमेटली लेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली कितना हो जाएगा, 34% आ जाएगा। कितना हो जाएगा, 34%। यानी कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका right answer option number D हो जाएगा। क्या हो जाएगा, option number D is the right answer, ठीक है। हाँ, तो ऑप्शन नंबर डी जिन जिनका आंसर आ चुका है उनका आंसर राइट है। ऑप्शन नंबर डी जिनका जिनका आंसर आ चुका है उनका आंसर राइट है, ठीक है। 34% इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। तो आंसर आ चुका था मिस्टर महेश पिंटू वैगज्जू पिंटू, अच्छा ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा क्वेश्चन नंबर 27। चलिए जल्दी से बताइए इसका आंसर क्या होगा फटाफट।
चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन को, ध्यान से समझना। What total amount will Ram pay to speaker for purchasing 3 kg of apple and 2 kg of guava in Delhi? ठीक है, तो टोटल अमाउंट बताना है राम ने पे किया शॉपकीपर को purchasing 3 kg of apple, कहाँ पर? दिल्ली में। तो ये हो गया दिल्ली, दिल्ली में कितना एप्पल, एप्पल का रेट कितना है? एप्पल का रेट है 130, कितना है 130। कितने केजी खरीदा है? 3 केजी, यानी कितना हो गया 390, कितना हो गया 390। And 2 KG of guava, guava, guava ये हो गया कलर, गुआवा ये हो गया, ठीक है, कितना हो गया 170, 170 के हिसाब से 2 केजी कितना हो जाएगा? तो ये हो जाएगा 340, कितना हो जाएगा 340। Sorry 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 sorry, apple बोला था और क्या बोला, गुआवा बोला था ना, ऑरेंज वाला लेना है, ठीक है, ऑरेंज वाला लेना है, क्या करते हैं मैंने, ऑरेंज, गुआवा ऑरेंज वाला है, कितना है 90 है, कितना उसका रेट 90 है, कितने के जी खरीदा 2 के जी, यानी कितना हो गया 180, ये हो गया 0, एट एट सिक्सटीन हो जाएगा 17 और 1, ये कितना हो जाएगा 570 हो जाएगा, कितना हो जाएगा 570। इसका जो राइट आंसर होगा वो कितना हो जाएगा, तो वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्या हो जाएगा option number C is the right answer. ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी जिनका भी आंसर आ सकता है। ठीक है, सबसे पहले आंसर किया है इस क्वेश्चन का पिंटू, सोनाली, डीएमआर, रचना, सोनाली, मिस्टर महेश, पिंटू। ठीक है, सभी का आंसर आ चुका है ऑप्शन नंबर सी। चलिए वेरी गुड, चलते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने में। चलिए जल्दी से क्वेश्चन सॉल्व करके आंसर बताइए कि इसका आंसर क्या होगा।
चलिए भाई ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को कैसे करना है। The price of three items, three different fruits per KG different cities, apple, guava and grapes, apple, guava and grapes, ठीक है। Ravindra had to purchase 45 KG of grapes from Hoshiarpur. Ravindra ने 45 केजी ग्रेप्स खरीदे कहाँ से? होशियारपुर से। तो ग्रेप्स का है ये, ग्रेप्स का प्राइस है कितना? 180 और 200 के बीच में, यानी कितना हो गया? 190। कितना हो गया? 190। ये बताओ क्या 190, हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट प्राइस हो गया। प्राइस कितना हो गया? 190। इस पर कितने का डिस्काउंट दिया है? 4% का, यानी कितने में परचेज किया होगा? 96% में। 96 यानी परसेंटेज हटाएंगे, किससे डिवाइड करेंगे? 100 से। किससे डिवाइड करेंगे? 100 से। 100 से डिवाइड कर लिया, ठीक है। ये हो गई 1 केजी के प्राइस। कितनी केजी की प्राइस हो गई है? 1 केजी की प्राइस हो गई खरीदने वाली, है ना, परचेज करने वाली। अब ऐसे कितने केजी परचेज किया उसने? 45 केजी परचेज किया है। कितना केजी परचेज किया है? 45 केजी परचेज किया है। तो 1 केजी का है, हमें 45 केजी का निकालना है, 45 से कर लिया, ठीक है। 0 से 0, 5 से कट जाएगा 2 बार, 5 से कट जाएगा ये 9 बार, और ये कटेगा कितने बार? 48 टाइम्स। कितना हो जाएगा? 48। अब करना है मल्टीप्लाई, क्या करना है? मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। चलिए इतना आ जाएगा आंसर। तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? Option number A. तो नेक्स्ट इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। क्या हो जाएगा? Option number A is the right answer. Okay, clear है सभी को? क्लियर है? क्लियर है ना सभी को? ठीक है, चलिए तो सभी को क्लियर हो गया होगा, है ना। स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से इसका। अब चलते आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे। चलो भाई, ये तो नेक्स्ट डीआई है। ये वाली डीआई आपका होमवर्क वाला क्वेश्चन है। कौन सा क्वेश्चन है इसका? होमवर्क वाला क्वेश्चन, ठीक है। होमवर्क।